लोगों की हाइट कम रहने की पीछे काफी सारी वज़य हो सकती है किसी के मातर पिता की लंबाई कासर बच्चों बर पढ़ता है तो कभी कभी खान पान की वज़य से लंबाई बढ़ने में दिक्कत होती है ऐसे में अच्छी हाइट पाने के लिए अच्छे खानपान का होना बहुत जरूरी है संतुरित भोजन आपके सरीर के संपूर्ट विकास के लिए बहुत जरूरी है आप इस वीडियो में जानेंगे कि कैसे अपनी हाइट उचित भोजन और राइट की मदद से अपनी हाइट इंक्रीज करें तो इसलिए इस वीडियो को सुरू से लेकर रन तक देखें और हलका सा भी स्किपना करें वीडियो आगे देखने से पहले चैनल को सबस्क्राइब कर ले और साथ में बैल अकन को दबा दे लंबाए बढ़ाने के लहमें अनेक परिकार के पोस्ट दत्वों की जुरुत पड़ती है अगर हम इनका लगाता रक्षितरे से सेवन करें तो हाइड बढ़ाने में काफी चता मदद मिलेगी सबसे पहला होता है प्रोटीन प्रोटीन सरीर को उर्जा देने का काम करता है दूसरी नमर पाता है मिलरन सरीर की हड़ी को मजबूत बनाता है और उनकी विकास में मदद करता है तीसरी नमर पाता है विटामिन विटामिन सरीर में अनेक अंगों को समाने रूप में बनाये रखने में मदद करता है जैसे तोचा, बाल, नाखून, गरंथी, दात, मसूड़ा और हड़ी हैट बढ़ने के लिए तीनों चीज प्रोटीन, विटामिन और मिलन आपकी बोड़े में अच्छी मातरा में पढ़ जाट होना चाहिए नहीं तो आपके हैट बढ़ना काफे ज़्यादा मुस्किल है आप कौम कुछ खाद परदात के बारे मताएंगे जिनके हल्प से आपके हैट एजली इंक्रीज हो जाएगी पहला है दूद, दूद के मुदद से आपके हैट एजली इंक्रीज हो सकती है अच्छी हैट पाने के लिए दूद पीना अच्छा उपाई है दूद पीने के अनिक फादे होते हैं दूद में कैलसियम भरपूर मातरा में होता है जो हड़ियों को मजबूत बनाता है दूद में कैलसियम के अलावा विटामिन A और प्रोटेन भी परचूर मातरा में होता है जो कि शरीर के विकास के लिए काफ़ ज़्यादा आवश्यक है तो इसलिए रोजाना एक से दो गिलास दूद पेना फायदे मन्द है आपके लिए और यदि आप कैमल मिल्क यानि की ऊट का दूद अफोर्ड कर सकते हैं तो ऊट के दूद का सेवन करें ऊट का दूद हमारी भोड़ी की विकास में एहम भूमिका निभाता है और इससे आपके हैट इंक्रीज होती है क्योंकि ऊट की दूद में काफ़ जादरा में टूटिन विटामिस और मेलर परजांट होते हैं जो कि नॉर्मल दूद में नहीं होता है आप इसे अपने नज़दी की स्टोर से खरीज सकते हैं नहीं तो आप इसे हमेजोन से भी ओर्डर कर सकते हैं इन विटामिन परचूर मातरा में पाए जाते हैं और साथी साथ फाइबर और पोटेसियम भी हरी सबजिया में होता है जो हाइड बढ़ाने के लिए काफ़ चाथा आवस्चक होता है पालग में हर तरह के मेलरस मजूद है साथ ही इसमें पाने की मातरा भी विद मान होती है जो खाने को रेस से युट बनाती है हाइड बढ़ाने में सलगम का भी एहम योगदान हो सकता है हाइड बढ़ाने वाले हरमोंस के लिए सलगम भोतिक कारगर थाज़ित होता है सल्गम में फाइबर, प्रोटीन, मिलरस और विटामिस होते हैं सल्गम को आप किसी भी रूब में खा सकते हैं आप इसे कच्चा खा सकते हैं, इसकी सबजी बना सकते हैं या इसका जूस भी आप पी सकते हैं इस तरह से सलगम आपके हाइड बढ़ानहे में हेलپ करेगा सोयाबीन सोयाबीन के म мощ से भी आपके हाइड एसील इंउस हो सकती है सोयाबीन में काफी मात्रा में प्रोटिन होता है जो कि स्रिल की विकास के लिए काफी ज़्यदा अवशक है और जो कि स्रील को तागत परदान करता है सोयाबिन खून की कमी को भी दूर करता है प्रोटिन के साथ सोयाबिन में फाइबर, विटामिन और और कार्वोहेडरेट के मातरा भी परजेंट होती है ड्राइफूर्ट, ड्राइफूरुट, आपकी हाइड में काफ़े ज़्यादा एहम भूमी का निबास सकता है अगर आप अपनी हाइड को लेकर काफ़े ज्यादा परिषान है तो आप अपने ड्राइट में ड्राइफूर्ट, नट्स और सीट जरूर सामिल करे क्योंकि dry fruit में काफी पर्चुरू मातरा में vitamins, minerals और proteins present होते हैं जो कि आपके height के लिए काफी जादा important होता है और इनका 7 करना से आपके body में सभी परियार के पोसक तत्व अच्छी मातरा में बने रहेंगे और इससे आपके height increase हो जाएगी इन ड्राइफरूट में पाए जाने वाले पोसक तत्व human growth hormones याने के HGH की मातरा आपके bottom increase करता है और यही human growth hormones आपके height increase करता है तो यह इसलिए काफे जादा आवश्यक हो जाता है कि आपकी diet में ड्राइफरूट जरूर होना चाहिए मैंने कुछ ड्राइफरूट के links मीचे description box में डाल रखते हैं आप वहाँ से जाके order कर सकते हैं नहीं तो आप अपने नज़्दिकी store से भी ड्राइफरूट ले सकते हैं oatmeal, oatmeal के मदद से भी आपके height increase हो सकती है oatmeal protein का एक बहुती अच्छा source है जिसमें की काफे ज़्यादा मादरा में protein परजांट होता है और ये एक vegetarian food है जो कि साकाहरी वक्ती के लिए काफे ज़्यादा अच्छा है oatmeal हड्यों और tissues को repair करने में मदद करता है 50 gram oatmeal का रोज 7 करने से आपके लंबाई बढ़ने में काफे ज़्यादा मदद मिल सकती है और ये oatmeal आपके लिए game changer की तरह साबित सकता है यदि आप अपनी height से काफे ज़्यादा परेशान है तो अपनी diet में आप oatmeal का 7 ज़रूर करे मैंने oatmeal का भी लेक डिचल description box में दे रखा है आप वहाँ से जाके order कर सकते हैं दोस्तो आप अपनी diet में कुछ ले ना ले लेकिन oatmeal और dry fruit ज़रूर ले क्योंकि oatmeal और dry fruit में काफे ज़्यादा मातरा में protein, vitamin और millers होते हैं जो की body को easily मिल जाते हैं लेकिन जब आप कोई भी diet लेते हैं तो उसमें कुछ time लगता है लेकिन इनमें काफे जाता मातरा में पोसेकर परजेंट होते हैं जो की आपके height के लिए काफे ज़्यादा helpful हो सकता है दोस्तों आजकल बजार में काफे ज़्यादा मिलावट वाला drive fruit और oatmeal मिलता है आपको हमने कुछ link provide की है यह काफे ज़्याद authentic और trustable product है आप यहाँ से order कर सकते हैं बनाना यानि की केला केला मार्केट में काफे ज़्यादा सस्ता है और यह height बढ़ाने के लिए को उत्तम बल है जिसे हर किसी को पूरे उम्र लेना चाहिए केले की मदद से आपके हैट एज़्याद करीज हो सकती है आपने देखा हुआ कि जिसे अपना वज़न कम करना होता है वे लोग केला खाने से परहेज करते हैं क्योंकि केले में बहुत सारे ऐसे तत्त मज़ूत है जो की हर्ट बढ़ानाय में मदद करते हैं केले में पोटेसियम, मागनेसियम और कैलसियम भी होता है केले का पोटेसियम हर्डियों को कम जोड होने से बचाता है और ये मिलरस हर्डियों को होने वाले नुकसान को भी कम करता है साथ हड्यों में कैल्सियम की मातरा को भी बढ़ाता है जिससे बोंस की लंबाई से ढंक से बढ़ती है और इसके मदद से आपकी हड़ बढ़ती है लंबाई बढ़ाने के लिए पड़ती दिन 2-4 केले का सेवल करे आप केले का जूस भी पी सकते हैं केले के juice पने के अनेक फायदे होते हैं काला चना काला चना के मदद से भी आपके heat increase हो जागी वैसे तो काला चना का परियोग वजन बढ़़ाने के लिए किया जाता है लेकिन काले चने में कहीं ऐसे पौसक तत्व है जो कि आपके heat increase करना वे आपकी मदद करता है ये थे कुछ important भोजन जिनकी मुदद से आप अपनी हैट easily increase कर सकते हैं यदि आप इनका बढ़ती दिन 7 करें आप अपनी डाइट में इन सारे चीज़ों का 7 जरूर करें खासकर कैमल मिल्क, ड्राइफरूट, ओट मिल्क और केले का ये चारों चीज़ आपके हैट केले काफ़ जाता लाब दायक थाबित हो सकता है और ये चीज़े आपकी हैट काफ़ जल्दी और काफ़ी easily increase कर सकता है दोस्तों आपके हैट अभी कितनी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं इस वीडियो को में फ्रेंट के साथ फेस्बूक और वटसफ ग्रूप में जरूर सेयर करें वीडियो को लाइक करना ना बोले चैनल को सबस्क्राइब कर दे और साथ में लागन को दबा दे